नमस्कार दोस्तों, Caution Study के ऑनलाइन क्लासेज में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि UPPCL TG2 का एग्ज़ाम जल्द ही होने वाला है और इसमें कंप्यूटर के सेशन में पास होना ज़रूरी है। तो दोस्तों, हम आपके लिए अभी तक प्रीवियस ईयर्स में UPPCL TG2 के कंप्यूटर सेशन में जो भी क्वेश्चन पूछे गए थे उसमें से एक हज़ार प्लस मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर के आए हैं। तो दोस्तों, अगर अभी तक आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ये क्लासेज पसंद आता है तो लाइक ज़रूर करिएगा। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं, सीधा क्वेश्चन पर चलते हैं। इसमें क्वेश्चन क्या कह रहा है कि विश्व का प्रथम इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर कौन सा है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा एनियक कंप्यूटर। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन इसमें कह रहा है कि कंप्यूटर निम्नलिखित में से कौन सा कार्य नहीं कर सकता है? तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा अंडरस्टैंडिंग का कार्य नहीं कर सकता है, बाकी इसमें जो भी ऑप्शन में है सारी सभी कार्य को कर सकता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन इसमें कह रहा है कि गणना संयंत्र अबाकस का आविष्कार किस देश में हुआ था? तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा क्या बताओगे, चीन में हुआ था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन इसमें कह रहा है कि दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान मुख्य रूप से कहाँ पर पाया, सॉरी मतलब में कौन सा पाया जाता है? दाचीगाम राष्ट्रीय उद्यान में मुख्य रूप से कौन सा इसमें पशु पाया जाता है? तो क्या बताओगे, तेंदुआ पाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि एंड्रॉयड क्या है? तो एंड्रॉयड क्या है? तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा ये एक मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन इसमें कह रहा है कि अक्टूबर 2003 में किस कंपनी ने एंड्रॉयड का विकास शुरू किया था? तो किस कंपनी ने किया था? तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा क्या बताओगे, एंड्रॉयड आईएनसी ने किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन इसमें कह रहा है कि जुलाई 2005 में किस कंपनी ने एंड्रॉयड आईएनसी का अब लगभग जो है पाँच करोड़ डॉलर में अधिकृत अधिग्रहण किया था? तो किसने अधिग्रहण किया था? तो क्या बताओगे, गूगल ने किया था। वो भी कितना? तो क्या बताओगे, पाँच करोड़ डॉलर का। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन इसमें कह रहा है कि एंड्रॉयड के नए वर्जन एंड्रॉयड एट का नाम क्या है? तो एंड्रॉयड एट का नाम क्या है? तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा क्या बताओगे, ओरिया, और ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन इसमें कह रहा है कि file extension dot A V I संबंधित है, तो ये किससे संबंधित है? तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा क्या बताओगे, वीडियो से संबंधित है, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन इसमें कह रहा है कि कंप्यूटर कौन सी भाषा पर कार्य करता है? तो कंप्यूटर कौन सी भाषा पर कार्य करता है? तो क्या बताओगे कि ये एक मशीनी भाषा पर कार्य करता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन इसमें कह रहा है कि भारत का प्रथम कंप्यूटर कहाँ स्थापित किया गया था? तो भारत का जो प्रथम कंप्यूटर था वो कहाँ पर स्थापित किया गया? तो क्या बताओगे कि बेंगलुरु में, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन इसमें कह रहा है कि डाटा प्रोसेसिंग का अर्थ क्या है? डाटा प्रोसेसिंग का अर्थ क्या है? तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा बताओगे डाटा को उपयोगी बनाना, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन इसमें देखिए, अगला क्वेश्चन कह रहा है कि कौन सा कंप्यूटर सबसे तेज कंप्यूटर है? कौन सा कंप्यूटर सबसे तेज कंप्यूटर है? तो क्या बताओगे? Super computer, option number B सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन जो है, विद्यमान डॉक्यूमेंट को परावर्तित करना डॉक्यूमेंट की क्या कर, कहलाती है? तो क्या कहलाती है? तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा क्या बताओगे? उसे एडिटिंग कहते हैं। कह रहा है कि विद्यमान डॉक्यूमेंट को परावर्तित करना डॉक्यूमेंट की क्या कहलाती है? तो एडिटिंग कहलाती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन इसमें कह रहा है कि समग्र डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग करते हैं? तो सेलेक्ट करने के लिए हम लोग कंट्रोल ए का प्रयोग करते हैं, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन इसमें कह रहा है कि एम एस एक्सेल में चार्ट बनाने के लिए कौन सा विकल्प सही है? तो इसमें कौन सा विकल्प सही है? तो इसमें बताओगे कि option number D, insert menu is greater than is greater than charts, मतलब ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन इसमें कह रहा है कि किस कमांड की सहायता से हम किसी दस्तावेज को बचा सकते हैं? तो किसकी सहायता से बचा सकते हैं? तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा क्या बताओगे? कंट्रोल एस की सहायता से। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन इसमें कह रहा है कि संसाधन, शब्द संसाधन में डॉक्यूमेंट के भीतर टेक्स्ट को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने को क्या कहते हैं? तो ले जाने को क्या कहते हैं? तो क्या बताओगे कि कट एंड पेस्ट। इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा क्या बताओगे? कट एंड पेस्ट कहते हैं, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन इसमें कह रहा है कि स्प्रेडशीट में डाटा कैसे जो है ऑर्गेनाइज होता है? तो किस प्रकार से ऑर्गेनाइज्ड होता है? तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा रोस एंड कॉलम्स में। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन इसमें कह रहा है कि टेक्स्ट आधारित डॉक्यूमेंट तैयार करने के लिए सॉफ्टवेयर को क्या कहते हैं? तो सॉफ्टवेयर को क्या कहते हैं? तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा क्या बताओगे? उसे हम लोग क्या कहते हैं? इनमें से कोई नहीं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। सॉरी दोस्तों, यहाँ पर ध्यान दीजिए, इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा उसे हम लोग क्या कहेंगे? तो क्या बताओगे? वर्ड प्रोसेस कहते हैं। क्वेश्चन फिर से सुन लीजिए। कह रहा है कि टेक्स्ट आधारित डॉक्यूमेंट तैयार करने के लिए सॉफ्टवेयर को क्या कहते हैं? तो क्या बताओगे? वर्ड्स प्रोसेसर कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि स्प्रेडशीट प्रोग्राम में किसके संबंध वर्कशीट और डॉक्यूमेंट होता है? तो किसके संबंध में होता है? तो कहोगे ऑप्शन नंबर सी वर्कबुक के संबंध में। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन इसमें कह रहा है कि सारे वर्ड डॉक्यूमेंट का डिफ़ॉल्ट फाइल एक्शन क्या कहलाता है? तो क्या कहलाता है? तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा उसे कहोगे DOS, D O C DOS कहलाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन इसमें कह रहा है कि किसी कॉलम में टेक्स्ट प्रायः कौन सा अलाइन होता है? तो कौन सा लाइन होता है? तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा उसे हम लोग लेफ्ट कहते हैं, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन इसमें कह रहा है कि नई स्लाइड के लिए कीबोर्ड शॉर्टकट क्या है? नई स्लाइड के लिए कीबोर्ड शॉर्टकट क्या है? तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा कंट्रोल प्लस एन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है इसमें एम एस वर्ड्स डॉक्यूमेंट में अक्षरों के नीचे लाल रहर का निशान बनाना होता है तो क्या दर्शाता है? तो क्या दर्शाएगा? तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा स्पेलिंग की त्रुटि कहलाएगी। क्वेश्चन में फिर से समझ लीजिए, सॉरी दोस्तों क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए। एम एस वर्ड्स डॉक्यूमेंट में अक्षरों के नीचे लाल लहर का निशान क्या दर्शाता है? कभी-कभी लाल लाल कलर के निशान बन जाते हैं, वो स्पेलिंग में त्रुटि को बताता है। अगला क्वेश्चन इसमें कह रहा है कंप्यूटर के कार्य करने का सिद्धांत क्या है? कंप्यूटर के कार्य करने का सिद्धांत क्या है? तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा उसे हम लोग क्या कहेंगे? प्रोसेसर कहेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन इसमें क्या कह रहा है कि माइक्रो प्रोसेसर जो कंप्यूटर का मस्तिष्क होता है क्या कहलाता है? माइक्रो प्रोसेसर जो कंप्यूटर का मस्तिष्क होता है क्या कहलाता है? तो कहोगे जो है माइक्रो प्रोसेसर कहलाता है, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन इसमें कह रहा है कि किसी बाहरी स्रोत से आती है और कंप्यूटर सॉफ्टवेयर में फीड हो जाती है, उस सूचना को क्या कहते हैं? तो उस सूचना को क्या कहते हैं? तो क्या बताओगे? इनपुट कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन इसमें कह रहा है कंप्यूटर चलाने के लिए यूज किया जाने वाला डाटा क्या सूचना सूचना क्या कहलाता है? तो जैसा कि चार विकल्प दिए गए हैं, इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन इसमें कह रहा है कि प्रिंटर के लिए कौन सा मेनू सेलेक्ट किया जाता है? प्रिंट के लिए कौन सा मेनू सेलेक्ट किया जाता है किसी चीज़ को प्रिंट करने के लिए? तो कहोगे फाइल को। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन इसमें कह रहा है कि प्रयोक्ता दस्तावेज को जो नाम देते हैं उसे क्या कहते हैं? तो उसे क्या कहते हैं? जैसा कि चार विकल्प दिया गया है उसका नाम है फाइल नाम। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन इसमें कह रहा है कि कट, कॉपी और पेस्ट करने के लिए कौन सा मेनू सेलेक्ट करते हैं? तो कौन सा मेनू सेलेक्ट करते हैं? तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा बहत्तर में कहोगे कि एडिट यहाँ पर राइट आंसर हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन इसमें कह रहा है कि सेलेक्ट फाइल का कनेक्शन को क्या कहा जाता है? सेलेक्ट फाइलों के कनेक्शन को क्या कहा जाता है? तो क्या कहा जाता है? तो कहोगे डाटाबेस। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन इसमें कह रहा है कि माइकल एंजेलो वायरस क्या है? माइकल एंजेलो वायरस वायरस क्या है? आपको इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा बताओगे कि एक कम, कंप्यूटर वायरस होता है। ये क्या होता है? एक कंप्यूटर वायरस। ऑप्शन नंबर क्या सही हो जाएगा? तो कहोगे कि जो है ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि सारे कंप्यूटर में लागू होती है, तो सारे कंप्यूटर में क्या लागू होती है? तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों क्या हो जाएगा? तो क्या बताओगे? कहोगे मशीनी भाषा लागू होती है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन इसमें कह रहा है कि एप्पल क्या है? एप्पल क्या है? तो एप्पल इस क्या है? इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा, एक फल चौथी पीढ़ी का कंप्यूटर होता है। एक फल चौथी पीढ़ी का एक कंप्यूटर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन इसमें कह रहा है कि निम्नलिखित में से भाभा अनुसंधान केंद्र द्वारा विकसित सुपर कंप्यूटर परियोजना है, तो कौन सा है? तो सतहत्तर में जो राइट राइट आंसर हो जाएगा उसे अनुपम कहते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन इसमें कह रहा है कौन मस्तिष्क की कार्यप्रणाली की नकल करने वाला सबसे तेज गति वाला कंप्यूटर है? तो सबसे तेज गति वाला कंप्यूटर इसमें बताना है कि कौन सा है। तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो क्या हो जाएगा? तो अठहत्तर में एक कहोगे कि क्वांटम सुपर कहलाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन इसमें कह रहा है कि एक लोकप्रिय Windows environment Windows three Microsoft द्वारा निर्गत की जाती है, तो कैसे निर्गत की, की जाती है? तो कहोगे ऑप्शन नंबर ए सही है, 2000। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन इसमें कह रहा है कि स्पैम किस भाषा से संबंधित होती है? स्पैम किस भाषा से संबंधित होती है? तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कंप्यूटर। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन इसमें कह रहा है कि एक जो है एक अनुमान के अनुसार विश्व का सत्तर परसेंट आबादी जिस वर्ष तक नगरों में सीमत सिमट जाती है वह क्या होती है? तो क्या होती है? तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा उससे बताओगे 2050। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन इसमें कह रहा है कि एक फाइल को अक्सर क्या कहा जाता है? एक फाइल को अक्सर क्या जा, कहा जाता है? तो इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा तो दोस्तों क्या होगा, इसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है। इसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है कि इसका आंसर क्या होगा। और दोस्तों ये क्लासेज अगर आपको पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। इसी प्रकार से हम आपके पास टोटल एक हज़ार क्वेश्चन करवाने वाले हैं और इसी एक हज़ार क्वेश्चन से सौ परसेंट गारंटी है कि आप में आपको कंप्यूटर में पास होने के लिए पर्याप्त अंक मिल जाएगा। इसी के साथ में ये सेशन यही समाप्त करते हैं। अगले सेशन में पुनः मिलेंगे। नमस्कार।